करते हैं इस वीडियो में हम लापलाज करेंगे और हम तिन टाइब के फंक्शिन जार्स्न गा faculty सीखेंगे कैसे निकालते हैं क्या होता है और एकजांपर्स भूंग्च करेंगे और शॉटली हम उनको निकालना सीखेंगे तो फॉस्ट फंक्शन में लिए लिए लाप्लास ट्रांस्वर्म की डेफिनिशन मैंने वीडियो बनाई है जिसमें डिसक्स भी किया था आपने वो नहीं देखी हो तो आप उसको देख लिएज़ेगा बाकी प्लेलिस्ट म मैंने बनाई है जिसकी लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी तो according to the definition जब हम इसे लिखेंगे तो यह मिलेगा 0 to infinity एकी पावर माइनस स्ट लिखते ही है और जिस फंक्शन का निकालते हैं वो लिखा जाता है तो e to the power 80 dt बेस सेम है पावर स्ट को एड़ किया जा सकत कि e to the power minus s minus a into t upon minus s minus क्यों मिला क्योंकि e to the power ax का integration होता है e की पावर ax upon a तो अब हमने यह लिखा अब इसमें लिमिट अप्लाई करें 0 to infinity तो मैंने अपनी फर्स्ट वीडियो में यह भी बताया था कि इस फोई infinity पूट करने पर 0 आता है तो क्यों आता है तो आप फर्स्ट वीडियो जुरूर देखिएगा जिससे आपको पता चलेगा कैसे आता है यह तो infinity रखने पे हमें 0 मिला और जब 0 रखेंगे तो यह पूरी टम 0 हो गए उपर यानिकि e to the power 0 which is 1 तो यह मिला 1 तो अपर लिमिट से 0, then minus, then value of lower limit तो lower limit रखने पे मिला minus का 1 upon s minus है तो minus minus plus यानिकि 1 upon s minus है और जब इसमें हमें इन्फिनिटी मिलता है ना इन्फिनिटी रखते हैं और यह 0 जब मिलता है तो इसमें s minus है positive लेते हैं यह भी मैंने फर्स वीडियो में बताया था तो उसी थरह से हमने इसे यहां पर positive लेना पड़ा तो s minus है positive होगा तब ही यह 0 मिलता है अधरवाइस इन्फिनिटी हो जाएगा और according to definition लाप्लास transform के लिए यह integral exist करना चाहिए मतलब इसके value finite होने चाहिए तो इसलिए हम इसको positive लेते हैं तो finally हमें क्या मिला लाप्लास transform of e to the power a t equal to 1 upon s minus a where s is s minus a greater than 0 means s is greater than a यानि कि यह चो term है यह कैसी होने ची positive तो अगर माल लीचे आपसे यह पूछा जाता है कि लाप्लास transform of e to the power 2t then easily it will be 1 upon s minus 2 where s minus 2 will be positive लेकर यहीं अगर आपके बास कोई negative नंबर है माल लीचे 8 की पावर minus 80 तो उसका लाप्लास क्या हो जाएगा 1 upon s minus minus 3 यानि कि 1 upon s plus 3 where s plus 3 is positive तो आपको बस इतना ध्यान देना है कि जब यह positive है तो यह minus का हो गया और यह minus का है तो positive हो जाएगा यह form अगर आपको ध्यान है then आप directly निकाल सकते हैं आपको यह तो सिर्फ तभी process करना है जब आपसे कहा जाए कि find this या इसको आपको कहा जाए कि इसको derive करें कि इसका laplace transform यह होता है okay otherwise you have to remember this result इस result को आप हमेशा याद रखें और यह कई questions में की use होगा तो चलिए अब हम second function की और बढ़ते हैं laplace transform of sin 80 तो according to definition जब हमने लिखा तो यह क्या आया 0 to infinity e की power minus st sin 80 dt अब इसको integrate करने के लिए हम इसका सीधी formula यूज करते हैं तो वो मैं आपको पता देती हूँ कि अगर आपके पास integration में है e की power ax sin bx dx तो इसक इसका indication क्या होता है directly वो हमें use करना चाहिए तो यह होता है e की power ax upon a square plus b square then अब इसको समझते जाहिए का shortcut इसका याद करने का कि यह चो a है पहले a रिखा sin function दिया है तो sin bx लिखा अब यहाँ a आ चुका है तो अब b की बारी है sin आ चुका है तो cos की बारी एंगल सेम रहेगा और sin क्योंकि odd function है तो यहाँ minus लिखेंगे तो यह तरीका है इसको ध्यान रखनेगा कि e की power ax लिखो upon में a square plus b square लिखो फिर a as it is sin bx का sin bx as it is आ गया कि odd होने की वज़े से minus a आ चुका है तो b की बारी sin आ चुका है तो cos की बारी इसी concept के अवसाप से अगर हमें यह कहा जाए e की power ax cos bx का भी formula लिखो cos bx bx तो यह भी आ जाता है e की power ax upon a square plus b square अब इसमें उपर a है तो a cos का पूछा जा रहा है तो इसलिए cos bx लिखेंगे cos even है तो plus आ चाएगा a आ चुका है तो b आएगा cos आ चुका है तो sin आएगा sin bx angle change नहीं होगा तो हम इस formula को हम इसके integration में use करते हैं तो देखी हमें क्या मिलता है integration of 0 to infinity e की power minus st sin a t और d t अब हमारे पास इस a की चाके minus s है तो पहले तो हम exponential वाली term लिखेंगे e की power minus st upon minus s का square plus a का square फिर a की चागे है minus s sin a t minus आएगा b की चागे हमारे पास a है और cos a t ठीक है यह आ गया इस पूरे में हम limit लगा दें अगर 0 से infinity तो यह क्या मिलेगा हमें हाँ में यह देखें यह हो जाएगा जब हम एक तो यह भार हो जाएगा 1 upon s square plus a square अब पर limit पुट करेंगे तो e की power minus infinity हो जाएगा which is 0 तो अब लिमिट से तो हमें 0 ही मिला minus lower limit जब पुट करेंगे तो t के जगे 0 रखेंगे तो यह तो वन हुआ लेकिन यह 0 हो जाएगा और जब इसमें रखा तो यह हमें देगा minus का a तो minus of minus a यानि कि हमें मिला a upon s square plus a square ओके तो हमें इस से क्या मिला कि laplace transform of sin 80 is a upon s square plus s square और s हमारा क्या है positive है तो आपको यह result यार रखते हैं इसी concept को यूज करते हुए जब हम laplace transform of cos 80 निकालते हैं आप इसको खुद करके try कर सकते हैं तो यह आता है s upon s square plus a square तो अभी हम इसके example पर discuss करेंगे ठीके निकीजिए ध्यान रखने की है जो कि बहुत important है और बच्चे इसमें गलती कर देते हैं क्या है कि देखें नीचे तो दौनों का denominator से सबस् Folks इसको और से सकते हैं कि सब्सक्रेइओ इस है तो किसमें ऐसा है कॉस जो s पर खतम हो रहा ता समय तो मिखलाना है ने ब Vari20 को इसमें आधि यंग उखते हो दिक अधिक misin रखेंगा है तो माली ची हमारी पास है कि हमें नैका gi as transform of science फूर ठीक तो अकोर्णिक टो फॉर्म्मला एक अपॉन एस स्क्वाइर प्लस एसक्वाइर एक इतना है तो फूर अपॉन एस स्क्वाइर प्लस 60 ओके इस सरे से अगर हमें निकालना है लापलास ट्रांसफरम उप फॉस्ट रीटी तो एस पर टर्मिनेट हो रहा है यानिक स्क्वाइर यानिकी नाई ठीक है तो इस तरह से फटाफट हम लेख सकते हैं आपको फॉर्मला ध्यान रखना है एस पर खतम होगा इसमें इस इसमें एस नहीं आता सीधे एपॉन एस स्क्वाइर प्लस एस तो बस इतना सा है यह आपको इंपॉर्टेंट फॉर्मले है आग टे कियर राधी राधी